सपा प्रमुख akhilesh yadav हमारे साथ हैं, करहल आए हैं, नामांकन और उसके बाद सर्टिफिकेट ही लेने आएंगे।
नहीं नहीं, ये तो घर है और घर के साथ साथ यहाँ की जनता से बहुत करीबी रिश्ता है। नेताजी का, हम लोगों का, ये सब परिवार के लोग हैं और परिवार के लोग न होते तो इतनी बड़ी बड़ी जीत कठिन परिस्थितियों में यहाँ की जनता ने दी है। तो करहल हम लोगों का घर है और हमेशा यहीं रहते हैं, इसलिए आना जाना लगा रहता है। इस बार का परिणाम ऐतिहासिक होगा, पहले से भी बड़ी जीत होगी।
नौ जगहों पे चुनाव है, उपचुनाव है, क्या इसको सत्ताईस से भी जोड़े, क्या इसे सेमीफाइनल माना है, क्या इसे जनता का रुझान?
ये आपकी मर्जी है, सरकार जो चाहे सो माने। और सरकार इसलिए बचना चाहती है, बीएलओ हटाए, अधिकारी हटा दिए, तमाम चीज़ें की सरकार ने, अपने हिसाब से प्रशासन पोस्ट किया, लेकिन इस चीज़ों का होता कुछ नहीं है। जनता अंततोगत्वा तय करती है और जनता समाजवादियों के साथ है।
Bahraich की जो घटना है उस पर काफ़ी गंभीरता से आप लोगों ने अपनी बात,
मैं कई बार मैं कई बार बोल चुका हूँ, सरकार की जिम्मेदारी थी, सरकार चाहती तो दंगा कभी कभी नहीं हो सकता था। और सरकार को अपनी कमी महसूस हुई तभी वहाँ की पुलिस के पे कार्रवाई हुई है, वहाँ के अधिकारी हटाए गए और जो दंगा हुआ है उसमें भी भेदभाव कर रही है सरकार, मदद करने पर लोगों के साथ अन्याय कर रही है सरकार।
क्या जिस तरह से आपने मुद्दा उठाया है ये चुनाव का मुद्दा तो नहीं है, उपचुनाव में
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए मुद्दा हो सकता है और दंगा में हमेशा भारतीय जनता पार्टी को ही लाभ होता है।
एक लास्ट सवाल, माइंड गेम चल रहा है टिकटों को लेकर के महाराष्ट्र, हरियाणा।
नहीं नहीं, कोई माइंड गेम नहीं है, कोई माइंड गेम नहीं है। हमारा लक्ष्य है BJP को हराना और BJP को हराने के लिए ही जो निर्णय ले सकते हैं वो निर्णय पार्टी से बातचीत करके ले रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ akhilesh yadav जो कि समाजवादी पार्टी प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री, कहा है कि Bahraich को लेकर के जो घटना हुआ है वो अपने आप में गंभीर है, सरकार पे गंभीर आरोप लगाए हैं और चुनाव को लेकर के वो कहते हैं कि ये जनता पे छोड़ दिया जाएगा कि किस तरीके के रुझानों से इसे जोड़ा जाए, लेकिन समाजवादी पार्टी न सिर्फ यहाँ और बाकी सीटों पे जीत रही है बल्कि उन्होंने बहुत सारे सवाल सरकार के ऊपर उठाया है। देखना यही है कि अब सरकार क्या जवाब देती है। सपा प्रमुख akhilesh yadav हमारे साथ हैं, करहल आए हैं, नामांकन और उसके बाद सर्टिफिकेट ही लेने आएंगे।
नहीं नहीं, ये तो घर है और घर के साथ साथ यहाँ की जनता से बहुत करीबी रिश्ता है। नेताजी का, हम लोगों का, ये सब परिवार के लोग हैं और परिवार के लोग न होते तो इतनी बड़ी बड़ी जीत कठिन परिस्थितियों में यहाँ की जनता ने दी है। तो करहल हम लोगों का घर है और हमेशा यहीं रहते हैं, इसलिए आना जाना लगा रहता है। इस बार का परिणाम ऐतिहासिक होगा, पहले से भी बड़ी जीत होगी।
नौ जगहों पे चुनाव है, उपचुनाव है, क्या इसको सत्ताईस से भी जोड़े, क्या इसे सेमीफाइनल माना है, क्या इसे जनता का रुझान?
ये आपकी मर्जी है, सरकार जो चाहे सो माने। और सरकार इसलिए बचना चाहती है, बीएलओ हटाए, अधिकारी हटा दिए, तमाम चीज़ें की सरकार ने, अपने हिसाब से प्रशासन पोस्ट किया, लेकिन इस चीज़ों का होता कुछ नहीं है।
जनता अंततोगत्वा तय करती है और जनता समाजवादियों के साथ है।
Bahraich की जो घटना है उस पर काफ़ी गंभीरता से आप लोगों ने,
मैं कई बार मैं कई बार बोल चुका हूँ, सरकार की जिम्मेदारी थी, सरकार चाहती तो दंगा कभी कभी नहीं हो सकता था और सरकार को अपनी कमी महसूस हुई तभी वहाँ की पुलिस के पे कार्रवाई हुई है, वहाँ के अधिकारी हटाए गए और जो दंगा हुआ है उसमें भी भेदभाव कर रही है सरकार मदद करने पर, लोगों के साथ अन्याय कर रही है सरकार।
क्या जिस तरह से आपने मुद्दा उठाया है ये चुनाव का मुद्दा तो नहीं है? उपचुनाव में
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए मुद्दा हो सकता है और दंगा में हमेशा भारतीय जनता पार्टी को ही लाभ होता है।
एक लास्ट सवाल, माइंड गेम चल रहा है टिकटों को लेकर के महाराष्ट्र, हरियाणा।
नहीं नहीं, कोई माइंड गेम नहीं है, कोई माइंड गेम नहीं है। हमारा लक्ष्य है BJP को हराना और BJP को हराने के लिए ही जो निर्णय ले सकते हैं वो निर्णय पार्टी से बातचीत करके ले रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ akhilesh yadav जो कि समाजवादी पार्टी प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री, कहा है कि Bahraich को लेकर के जो घटना हुआ है वो अपने आप में गंभीर है, सरकार पे गंभीर आरोप लगाए हैं और चुनाव को लेकर के वो कहते हैं कि ये जनता पे छोड़ दिया जाएगा कि किस तरीके के रुझानों से इसे जोड़ा जाए, लेकिन समाजवादी पार्टी न सिर्फ यहाँ और बाकी सीटों पे जीत रही है बल्कि उन्होंने बहुत सारे सवाल सरकार के ऊपर उठाया है। देखना यही है कि अब सरकार क्या जवाब देती है। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ Alok Pandey, news nation, Mainpuri.
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।